Congress नेता राहुल गांधी कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में आयोजित आइडियाज़ फॉर इंडिया सम्मेलन में भाग लेने के लिए लंदन में हैं। राहुल के साथ कार्यक्रम में शामिल होने के लिए Sitaram Yechury, Congress नेता Salman Khurshid, राजद नेता Tejashwi Yadav, Mahua Moitra और Manoj Jha समेत कई विपक्ष के नेता भी पहुंचे थे। इस दौरान उन्होंने एक साक्षात्कार दिया, जिसमें एक तरफ राहुल ने Congress पार्टी की हार के कारण बताए तो दूसरी तरफ भाजपा और आरएसएस पर भी निशाना साधा। उन्होंने कहा कि आखिर Congress क्यों हार रही है और भाजपा क्यों हर चुनाव में सफल हो रही है। इस दौरान राहुल ने Congress के भीतर अंदरूनी कलह की बात भी स्वीकारी तो चीन को लेकर मोदी सरकार को घेरा भी। Congress नेता राहुल गांधी ने कहा कि भारत अभी अच्छी स्थिति में नहीं है। भाजपा के लोगों ने संवैधानिक पदों पर कब्जा कर लिया है। सभी सरकारी संस्थानों में पीछे के दरवाजे से लोगों को एंट्री दी जा रही है। हम इन लोगों से लड़ रहे हैं। भाजपा देश में ध्रुवीकरण का केरोसिन छिड़क रही है। बस आपको एक चिंगारी लगाने की ज़रूरत है, फिर देश खुद जलने लगेगा और हम बड़ी मुसीबत में पड़ जाएंगे। मुझे लगता है कि यह Congress सहित पूरे विपक्ष की भी जिम्मेदारी है कि जो लोग समुदाय, राज्यों और धर्मों को एक साथ लाया जाए और इस लड़ाई को रोका जाए। हमें इस तापमान को ठंडा करने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर यह तापमान ठंडा नहीं हुआ तो चीज़ें गलत हो सकती हैं। कार्यक्रम के दौरान जब राहुल गांधी से सवाल पूछा गया कि भाजपा क्यों चुनाव जीत रही है और क्यों Congress सारे चुनाव हार रही है, तो इसके जवाब में राहुल ने कहा कि हम लोगों के पास नहीं जा रहे हैं। ध्रुवीकरण और मीडिया पर प्रभुत्व ने भाजपा को फायदा पहुंचाया है। इसके अलावा आरएसएस ने एक ऐसी संरचना का निर्माण किया है जो बड़े पैमाने पर प्रवेश कर चुकी है। विपक्षी दलों और Congress को इस तरह के ढांचे के निर्माण करने की ज़रूरत है। राहुल ने कहा कि हमें और अधिक आक्रामक रूप से उन साठ सत्तर प्रतिशत लोगों के पास जाने की ज़रूरत है जो भाजपा को वोट नहीं देते हैं और हमें इसे एक साथ करने की ज़रूरत है। राहुल ने कहा कि भारत के लोग उन संस्थानों पर हमले देख रहे हैं जिन्होंने देश का निर्माण किया है। इन संस्थानों पर अब भी डीप स्टेट का कब्जा है। राहुल गांधी ने कहा कि रूस जो यूक्रेन में कर रहा है, कुछ उसी तरह से चीन लद्दाख में कर रहा है। Congress नेता ने कहा कि मोदी सरकार इस मुद्दे पर बात तक नहीं करना चाहती है। चीन की सेनाएं लद्दाख और डोकलाम दोनों जगह डेरा डाले हुए हैं। उन्होंने कहा कि चीनी सेना ने अभी अभी पेंगोंग झील के ऊपर एक बड़ा पुल बनाया है।
वे इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार कर रहे हैं, वे जाहिर तौर पर किसी न किसी चीज़ की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन सरकार इस बारे में बात नहीं करना चाहती। सरकार बातचीत को दबाना चाहती है। यह भारत के लिए बुरा है। Congress में मची अंदरूनी कलह पर पूछे गए सवाल का जवाब देते हुए राहुल ने कहा कि Congress अभी अंदरूनी कलह से जूझ रही है। लोग हमें कहते हैं कि भाजपा जैसा काडर आपके पास क्यों नहीं है। मेरा जवाब है कि उनके जैसा काडर अगर होगा तो हम लोगों की सुनना छोड़ देंगे। Congress की डी एन ए में यह नहीं है। भाजपा और आर एस एस का मानना है कि भारत ऐसा सोने की चिड़िया है जिसका लाभ चंद लोगों को बांटना चाहिए, जबकि हमारा मानना है कि सभी की समान पहुंच होनी चाहिए। मैं खुद को एक ऐसे व्यक्ति के रूप में देखता हूं जो भारत के उस विचार का बचाव करता है। जब मैं अपने देश की आवाज़ को कुचला हुआ देखता हूं तो यह मुझे परेशान करता है। मैं सोचता हूं कि मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। यह एक चुनौतीपूर्ण स्थिति है, लेकिन मुझे लगता है कि इस चीज़ के अंदर एक बहुत बड़ा अवसर है और मैं इसे महसूस करता हूं। राहुल गांधी ने कहा कि भारत में सरकार इकोनॉमिक क्राइसिस पर गंभीर नहीं है। आप उन्नीस सौ इक्यानवे के नीतियों से अब क्राइसिस को ख़त्म नहीं कर सकते। मैंने दो हज़ार बारह में मनमोहन सिंह जी से पूछा था तो उनका जवाब था कि अब हम नए दौर में आ चुके हैं, पुरानी नीतियों से काम नहीं होगा। सरकार क्राइसिस से निपटने के लिए कोई पहल नहीं कर रही है और ना ही किसी की सुन रही है। राहुल गांधी के इस बयान पर अब भाजपा की प्रतिक्रिया सामने आई है। भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और केंद्रीय मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी ने बड़ा आरोप लगाते हुए कहा कि आपराधिक साजिश के तहत ही ऐसा बयान दिया जा सकता है। नकवी ने कहा, हर हिंदुस्तानी हिंदुस्तान की खुशहाली की दुआ करता है, लेकिन ये जो सामंती लोग हैं ये विदेश में बैठकर हिंदुस्तान की बदहाली की बद्दुआ करते हैं। अफसोस इनको निराशा ही हाथ लगती है। उन्होंने कहा, दिक्कत ये है कि सामंती शुरूर में जो लोग चकनाचूर हैं उन्हें आज ये समझ में नहीं आता कि बिना ज़मीन के ज़िम्मेदारी ख़त्म हो चुकी है, बिना जनाधार के जागीरदारी का युग अब ख़त्म हो चुका है। मुख्तार ने Congress पार्टी की खो चुकी राजनीतिक ज़मीन और लगातार पार्टी छोड़ रहे नेताओं पर निशाना साधते हुए कहा, जिस तरह से पार्टी में पलायन चल रहा है, जिस तरह से Congress पार्टी बुरी तरह बदहाल हो चुकी है, उसके बाद भी इनकी बेवकूफ़ियां आसमान पर हैं। उन्होंने आगे कहा कि डोकलाम और लद्दाख पर इस तरह का बयान कोई भी व्यक्ति आपराधिक साजिश के माइंडसेट के तहत ही दे सकता है। आप लेह और कारगिल के लोग और उनके जुनून के साथ साथ देशभक्ति पर भी सवाल खड़ा कर रहे हैं। उनके बारे में आप विदेशों में बैठकर भ्रम पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। इनकी दिक्कत क्या हो गई है कि कभी हिंदुस्तान को पाकिस्तान बताने लगते हैं, कभी हिंदुस्तान को यूक्रेन बताने लगते हैं। हिंदुस्तान को हिंदुस्तान समझने को ये तैयार नहीं है। इनको हम बस इतना ही कहेंगे कि Get Well Soon.